Hari Om. Hello friends, welcome back my YouTube channel. मेरा नाम है आशीष रावत और आज मैं आप लोगों के लिए लेके आया हूँ कुंजल क्रिया करने की विधि, लाभ और सावधानी। लेकिन पहले हम समझेंगे कुंजल क्रिया किसे कहते हैं। पानी से पेट को साफ किए जाने की क्रिया को कुंजल क्रिया कहते हैं। कुंजल क्रिया में पूरी तरह से व्यक्ति के जीवन में कोई रोग नहीं होता, क्योंकि यह क्रिया वास्तव में बहुत ही शक्तिशाली क्रिया है। इस क्रिया में पेट व आहार नली साफ हो जाती है और इस क्रिया का अभ्यास आप अपने योग गुरु के देखरेख में ही करना चाहिए। अब जानते हैं कुंजल क्रिया करने की विधि। चलिए,
सबसे पहले आप अपने पेट को पूरी तरह साफ करें और हाथ मुंह को भी धो लें। अब एक लीटर पानी गर्म करके रख लें। जब पानी गुनगुना हो जाए पीने लायक, तब आप बैठकर जितना संभव हो उतना पानी पिएं। जब पानी खुद बाहर निकलने लगे तो आप पानी पीना बंद कर दें। अपनी उंगलियों को मिलाकर मुंह के अंदर जीभ के पिछले हिस्से पर घुमाएं, जब तक कि उल्टी की इच्छा होकर पानी बाहर ना निकले। जब पानी निकलने लगे तो उंगलियों को बाहर निकाल लें। जब पानी निकलना बंद होने लगे तो वापस उंगली को अंदर डालकर उल्टी करें। इस क्रिया को तब तक करें जब तक पेट से सारा पानी बाहर ना निकल जाए। जब पानी खट्टा या कड़वा निकलने लगे तो फिर दो गिलास पानी पीकर पहले की तरह उल्टी करें। जब आपका एक लीटर का अभ्यास हो जाए तब पानी की मात्रा बढ़ाकर दो लीटर पानी से इसका अभ्यास करें। अब जानते हैं कुंजल क्रिया करने की सावधानी।
कुंजल क्रिया के दो घंटे बाद आप स्नान करें या फिर कुंजल क्रिया करने से पहले आप स्नान कर लें। कुंजल क्रिया का अभ्यास आप सुबह के समय पेट को पूरी तरह साफ करने के बाद ही करना चाहिए। कुंजल क्रिया के लिए पानी में नमक व सौंफ आदि कुछ भी ना मिलाएं। हाई बीपी या हृदय के रोगियों को कुंजल क्रिया नहीं करनी चाहिए।
गले व फेफड़ों में कोई भी प्रकार का गंभीर रोग हो तब भी कुंजल क्रिया नहीं करनी चाहिए। कुंजल क्रिया सप्ताह में आप दो बार कर सकते हैं। कुंजल क्रिया करने के बाद आप दो घंटे तक कुछ भी ना खाएं। जिस दिन आप कुंजल क्रिया करते हैं उस दिन आप मसालेदार भोजन और जंक फूड से बचें और घर का बना हुआ ताज़ा खाना खाएं। अब जानते हैं कुंजल क्रिया के लाभ। इस क्रिया के अभ्यास से तीन अंगों को अति लाभ मिलता है। पहला लीवर, दूसरा हृदय, तीसरा पेट की आंतें। इस क्रिया को करने से वात, पित्त और कफ से होने वाले सभी रोग दूर हो जाते हैं तथा पाचन शक्ति बढ़ जाती है। यह क्रिया सर्दी, जुकाम, खांसी, दमा, कफ, गैस, कब्ज आदि रोगों को दूर करता है। इस क्रिया को करने से मुंह, जीभ और दांतों के सभी रोग दूर हो जाते हैं। तो ये थे इसके बेनिफिट। अगर आपको मेरी यह वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ लाइक, कमेंट और शेयर करना ना भूलें। धन्यवाद।